Hello friends, Divine Lights Association team के word of the day segment में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आइए दोस्तों, आज हम सीखते हैं इंग्लिश का एक नया शब्द और आज का हमारा नया शब्द है enshrine. E N S H R I N E, enshrine. Enshrine का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ को पवित्र समझ करके संजो कर रखना, ठीक है? किसी भी चीज़ को पवित्र समझ करके उसको सुरक्षित रखना, या आप बोल सकते हैं प्रतिष्ठापित करना, ठीक? तो चलिए दोस्तों, इस शब्द के सिनोनिम पर चलते हैं या पर्यायवाची जिसे बोलते हैं। पहला सिनोनिम है preserve, P R E S E R V E, P for parrot, P R E S E R V E, preserve. Next है represent, rep R E P रे R E sent S E N T. अब जोड़ो R E P R E S E N T, represent. Next treasure, T R E A S U R E, treasure. Next contain, C O N contain, T A I N. अब जोड़ो C O N T A I N, contain. Next है encorporate, N E N cor C O R पो P O rate R A T E. अब जोड़ो E N C O R P O R A T E, encorporate. ठीक है, चलिए अब हम इस जो वर्ड है उससे कुछ सेंटेंसेस बनाते हैं। ठीक है, तो पहला सेंटेंस होगा आपका, Jatin's new relationship with Germany is enshrined in a new non-aggression treaty. तो ऐसा हुआ है कि जतिन का जर्मनी के साथ जो संबंध रहा है उसको नई अग्रेशन संधि में बहुत ही अच्छी तरीके से संजो कर रखा गया है, बहुत ही अच्छी तरीके से उन्होंने उसको सम्मान दे करके रखा है, ठीक है, प्रतिष्ठापित किया है उस रिलेशनशिप को। Next, The concept of individual liberty is enshrined in the constitution. जो इंडिविजुअल लिबर्टी यानी कि वैयक्तिक स्वतंत्रता की जो अवधारणा है, उसको संविधान में पवित्र मान करके संजो करके रखा गया है या प्रतिष्ठापित करके रखा गया है। चलिए अब हम नेक्स्ट सेंटेंस पे चलते हैं। नेक्स्ट है, a lot of memories are enshrined in this photograph album, यानी कि बहुत सी यादें हैं जो कि इस, अ, फोटोग्राफ एल्बम में संजो करके रखी गई हैं। इस फोटोग्राफ एल्बम में बहुत सी यादें संजो करके रखी गई हैं, ठीक है, बहुत पवित्र यादें हैं ये। Next, David's love for Betsy is enshrined forever in his poetry. मतलब डेविड का प्यार है जो बेट्सी के लिए, वो हमेशा उसकी कविताओं में झलकता है, ठीक है। Next, the constitution enshrines the basic rights of all citizens, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, जो भी सिटीजन्स या नागरिक होते हैं उनके मौलिक अधिकार जो होते हैं, बेसिक राइट्स, उनको संजो कर रखता है। Next, the right to freedom of speech is enshrined in the constitution, मतलब कि राइट बोलने की स्वतंत्रता संविधान के एक महत्वपूर्ण अधिकार के रूप में सुरक्षित रखी गई है। Next, memories of happiest days are enshrined in my heart, मतलब कि जो बहुत ही खुशनुमा दिनों की यादें हैं वो हमारे हृदय में अभी तक बसी हुई हैं। Next, the memory of our friendship will be enshrined in my heart always, मतलब कि हमारी जो दोस्ती हुई है जिस तरह से, वो यादें जो हैं वो हमारे हृदय में हमेशा रखी रहेंगी, प्रतिष्ठापित रहेंगी, ठीक है। Next, in 2004 China changed the country's constitution to enshrine private property rights. मतलब कि 2004 में चाइना ने अपने देश का संविधान बदल दिया। किस उद्देश्य से? प्राइवेट प्रॉपर्टी राइट्स को सुरक्षित रखने के उद्देश्य से। ठीक है, next, national parks enshrine important American values and aspirations. मतलब जो कि राष्ट्रीय उद्यान है अमेरिका के, वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे जो भी राष्ट्र के मूल्य होते हैं और एस्पिरेशंस होते हैं जिनसे सारे अमेरिका वासी जुड़े हुए होते हैं, वो सारे के सारे संजो कर रखे जाते हैं। Next, it was argued that the civil and political status and rights of the citizens must be enshrined in a bill of rights. मतलब कि यह हमेशा से इस पर विवाद होता रहा था कि भाई जो भी सिटीजन्स के राइट्स हैं उनको उस बिल में ज़रूर सुरक्षित रखा जाना चाहिए जिसको कि हम अधिकारों का बिल बनाते हैं, अधिकारों का खजाना के रूप में बनाते हैं, कानून बनाते हैं। ऐसे कानून में सिटीजन्स यानी नागरिकों के अधिकारों की सुरक्षा भली भांति की जानी चाहिए, ऐसा सेंटेंस में कहा गया है। तो दोस्तों, इसी सेंटेंस के साथ हमारा ये सेगमेंट यहीं पर होता है खत्म। लेकिन फ्रेंड्स, हम आपसे एक रिक्वेस्ट करेंगे, वो ये कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को दिल खोल करके एंजॉय कीजिए और साथ ही इसे उन लोगों तक ज़रूर से ज़रूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। My most dearest of the dearest friends, जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, है ना। तो इसी छोटे से रिक्वेस्ट के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का परचम लहरा पाने में भी भली भांति सक्षम हैं। तो दोस्तों, इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए एक बार फिर पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।